वंदे भारत कमलापति स्टेशन से भोपाल की तरफ रवाना हो रही है। यहाँ पर आप बाहर का दृश्य देख सकते हैं। हालांकि इस जगह पर जहां नजर डालेंगे वहां पर लोग इस ट्रेन को अपने कैमरे में कैद कर रहे हैं और जगह-जगह पर आपको लोग नजर आएंगे, क्योंकि ट्रेन का एक अजब गजब क्रेज है। क्रेज मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि Vande Bharat Express जहां भी चलती है इसी तरीके से लोग उसका स्वागत करते हैं। और हालांकि ये ट्रैक ऐसी जगहों से होकर गुजर रहा है जहां पर नाले भी हैं, गंदगी भी आपको नजर आएगी, लेकिन उसके बावजूद लोग यहां पर खड़े होकर इसको अपने कैमरे में कैद कर रहे हैं। और यह ट्रेन अब भोपाल स्टेशन की तरफ जा रही है और धीरे-धीरे करके अब कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों के लिए यह ट्रेन कहीं ना कहीं इस इलाके के लिए एक बड़ी सुविधा लेकर आ रही है, बड़ी सुविधा लेकर आ रही है। ये देखिए किस तरीके से लोग इसको अपने मोबाइल में कैद कर रहे हैं। ये देखिए हाथ ऊपर करके और इसके साथ फोटो खिंचाना चाह रहे हैं। हर जगह पर यह दृश्य काफी आम दृश्य है और हो भी क्यों ना, क्योंकि भारत की तस्वीर बदल रही है और लोगों के अंदर यह उम्मीद जगी है कि आने वाले दिनों में इस तरीके की सुपरफास्ट ट्रेनें नजर आएंगी। क्योंकि जब हम बात करते हैं भारतीय Railway की, तो भारतीय Railway कहीं ना कहीं आम आदमी को सीधा-सीधा जोड़ने का काम करती है और आम आदमी को सीधा-सीधा जोड़ने का जो ये काम है, इसको लेकर कहीं ना कहीं मोदी सरकार के अंदर एक अलग तरीके की उत्सुकता है। उसको लग रहा है कि 75 Vande Bharat Express ट्रेनें जब देश के अलग-अलग हिस्सों को जोड़ देंगी तो उसका कहीं ना कहीं उनको फायदा भी मिलेगा। ये देखिए, देखिए किस तरीके का दृश्य है, हर जगह पर आपको लोग नजर आएंगे और ऐसा लग रहा है जैसे एक बड़ा तमाशा चल रहा हो और तमाशबीन बने हुए हैं लोग, जगह-जगह पर अपना काम धाम छोड़कर इस ट्रेन को देखने के लिए बेकरार हैं, बेताब हैं और यह बेताबी कहीं ना कहीं नजर आ रही है। आने वाले दिनों की बात करें तो आने वाले दिनों में कम से कम अगर हम बात करें तो 3 से 4 ट्रेनें आने जा रही हैं, जल्द ही आने जा रही हैं और उसको कहीं ना कहीं लोग चाह रहे हैं कि उनके इलाके में ये ट्रेन चले। ये देखिए ढेर सारे लोग हैं, जगह-जगह पर आपको लोग नजर आएंगे। अब भोपाल स्टेशन पर यह ट्रेन पहुंच चुकी है, तो भोपाल जंक्शन पर हम आ चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि लोग पहले से ही प्रतीक्षा कर रहे थे इस ट्रेन की, क्योंकि जगह-जगह पर लोगों को ये खबर मिल चुकी है कि ट्रेन चल चुकी है। और इस तरह का दृश्य पूरे के पूरे रास्ते में आपको नजर आएगा। यहाँ पर अमरकंटक एक्सप्रेस खड़ी हुई है। अमरकंटक एक्सप्रेस ने कहीं ना कहीं वंदे भारत को रास्ता दिया है कि नई जमाने की ट्रेन है, इसको आगे जाना चाहिए। तो ये ट्रेन कहीं ना कहीं एक ट्रेन दूसरे ट्रेन से बातें करती हुई आपस में एक दूसरे का संवाद आप समझ सकते हैं। जब संवाद की हम बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं अमरकंटक एक्सप्रेस के अंदर जो लोग ट्रेवल कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं इस ट्रेन का वीडियो बना रहे हैं, फोटो बना रहे हैं, हाथ भी हिला रहे हैं लोग। तो एक अलग तरीके का उत्साह देखने को मिल रहा है। आने वाले दिनों में इस तरीके की और ट्रेनें चलेंगी। यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, एक और टेंडर फाइनल हुआ है जिसमें रूसी कंपनी को कहीं ना कहीं अ, हम कह सकते हैं स्लीपर वर्जन की ट्रेन बनाने का ठेका दिया गया है। लातूर में ये अ, जो नई ट्रेन है वो बनाई जाएगी। ये देखिए, हम लोग भोपाल जंक्शन आ चुके हैं। भोपाल जंक्शन लबालब भरा हुआ है भीड़ से और हर एक व्यक्ति जिसके हाथ में भी मोबाइल है वो हाथ ऊपर करके ट्रेन को अपने कैमरे में कैद कर रहा है। तो एक ऐतिहासिक क्षण है, निश्चित तौर पर ऐतिहासिक क्षण है भारतीय Railway के लिए और भोपाल के लोगों के लिए, क्योंकि Railway का जो चेहरा है वो पूरी तरीके से बदल रहा है, ज़बरदस्त तरीके से बदल रहा है, ये निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। और अगर हम इस ट्रेन की बात करें तो पहली दफ़ा अपनी स्पीड में चलेगी ये, क्योंकि ये जो ट्रैक है भोपाल से लेकर निजामुद्दीन के बीच में, उसमें एक बड़ा हिस्सा जिसको हम आगरा से पलवल के बीच में कह सकते हैं, वो कहीं ना कहीं 160 के एम पी एच के लिए फिट है। 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर उसमें ट्रेनें चल सकती हैं। तो पहली दफ़ा ऐसा होगा कि वंदे भारत ट्रेन को मौका मिला है कि वो अपनी जो रफ्तार जिसके लिए वो जानी जाती है उस रफ्तार पर चलेगी। और यहाँ आप देखिए खचाखच स्टेशन भरा हुआ है और हर जगह पर इस ट्रेन का इंतज़ार किया जा रहा है। और यह इंतज़ार लंबा नहीं होगा इस बार, क्योंकि ढेर सारी ट्रेनें चलनी हैं, तो जहां पर भी लोग इंतज़ार कर रहे हैं वो इंतज़ार जल्द ही खत्म होगा। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, भोपाल।